Hello friends, welcome in next nine news. मैं हूं आपकी होस्ट चित्रा, लेकर हाजिर हूं हमारा आज का खास प्रोग्राम sonam kapoor स्पेशल। आज एक बार फिर से हम बॉलीवुड की जानी मानी एक्ट्रेस sonam kapoor को लेकर हाजिर हैं आप सभी के सामने। दोस्तों, जैसा कि सब जानते हैं कि बीती ही आठ मई को सोनम ने अपने long time boyfriend Anand Ahuja से शादी कर अपना घर बसाया है। तो शादी के बाद sonam kapoor लगातार ही खबरों का हिस्सा बनी हुई हैं, लेकिन इस बात के अलावा भी वो किसी दूसरी बात को लेकर लोगों के बीच चर्चा का विषय है, और वो है उनकी आने वाली फिल्म वीरे दी वेडिंग में उनका बोल्ड अवतार। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि सब जानते हैं कि अपनी शादी के बाद sonam kapoor पहली बार फिल्म वीरे दी वेडिंग में नजर आने वाली हैं। इस फिल्म में उनका बोल्ड अवतार देखने को मिलेगा। तो अब बात सामने ये आती है कि उनके इस बोल्ड अवतार को देखकर उनके घर वाले और उनके ससुराल वालों का क्या रिएक्शन होता है। आज के इस खास प्रोग्राम में हम आपको बताएंगे sonam kapoor के बोल्ड लुक को लेकर उनके ससुराल वालों का क्या रिएक्शन रहा है। जी हाँ दोस्तों, जहां उनके फैंस के द्वारा उनको लगातार ही पसंद किया जा रहा है, तो उनको इस तरह के अवतार में देखकर क्या कहते हैं उनके ससुराल वाले, चलिए जानते हैं बिना देर किए।
अपनी शादी के बाद से ही खबरों में रहने वाली एक्ट्रेस sonam kapoor एक बार फिर से आ गई हैं खबरों में। जैसा कि सब जानते हैं, इन दिनों वो अपनी आने वाली फिल्म वीरे दी वेडिंग को लेकर खबरों में बनी हुई हैं। इस फिल्म में बोल्ड अवतार देखने को मिलने वाला है sonam kapoor का। तो साथ ही उनके फैंस उनके इस लुक का इंतज़ार काफ़ी बेसब्री से कर रहे हैं। तो साथ ही बता दें, जहां उनको हर तरफ काफ़ी पसंद किया जा रहा है, तो वहीं जब इस बारे में उनसे ससुराल वालों के रिएक्शन के बारे में पूछा गया कि इस फिल्म में उनका इतना बोल्ड अवतार देखकर उनके ससुराल वालों का क्या कहना है, तो बता दें दोस्तों, फिल्म में अपने बोल्ड सीन्स को लेकर सोनम ने कहा कि उनके घर वाले या ससुराल वालों को इससे कोई दिक्कत नहीं है, ये उनका काम है और इसे करने में उन्हें कोई भी संकोच नहीं है। ससुराल की तरफ से उनको काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स मिला है। सोनम बताती हैं कि आनंद के घर वालों ने काफ़ी तारीफ की है उनकी इस फिल्म के लिए। इसी के साथ sonam kapoor ये भी कहती हैं कि अपनी फिल्मों से पुरानी घिसी पिटी सोच को बदलना चाहती हैं और उनकी इस फिल्म से हर किसी को खूब सीखने को मिलेगा। वेल दोस्तों, ये तो उनके फिल्म के गानों से आ रहे और ट्रेलर से दिखाई देता है कि फिल्म कितनी बोल्ड साबित है और आज ये फिल्म हर किसी की सोच से काफ़ी परे है। इस फिल्म में है उन चार लड़कियों की कहानी जो बिल्कुल फ्रीडम होती हैं और फिल्म की कहानी इन्हीं चार लड़कियों के इर्द गिर्द घूमती रहती हैं। बता दें दोस्तों, एक बार फिर से फिल्म में है करीना कपूर खान, सोनम कपूर, स्वरा भास्कर और शिखा तलसानिया। उनके इस लुक को, उनके बोल्ड अवतार को उनके फैंस काफ़ी पसंद कर रहे हैं।
दोस्तों, जब से sonam kapoor की शादी हुई है तभी से ही वो अपनी शादी को लेकर लगातार खबरों में बनी हुई है। भले ही शादी के बाद आनंद और सोनम बिजी हो गए हों, लेकिन फिर भी अक्सर ही दोनों को साथ में देखा जाता है। इसी के साथ बता दें, हाल ही में एक बार फिर से दोनों की एक वीडियो सामने आई है जिसमें नजर आया है सोनम और आनंद के बीच का प्यार। ये वीडियो बना रहे हैं आनंद और काफी क्यूटनेस के साथ वो अपनी पत्नी सोनम की तरफ देखते हैं, जो अपने पति को देखकर काफी क्यूटनेस के साथ पोज देती हैं। वेल, बात की जाए अगर इसके अलावा तो बता दें कि सोनम ने आठ मई को धूमधाम से शादी रचाई। बॉलीवुड स्टार्स की मौजूदगी में इनकी शादी मुंबई में हुई, जिसमें तमाम सेलिब्रिटीज ने जमकर मौज मस्ती की। शादी के ठीक बाद सोनम कांस फिल्म फेस्टिवल का हिस्सा बनने के लिए फ्रेंच रिवेरा रवाना हो गई और वहां से लौटने के बाद अपनी आगामी फिल्म वीरे दी वेडिंग का प्रमोशन करने में व्यस्त हो गई। दोस्तों, आमतौर पर शादी के बाद कपल्स हनीमून पर जाते हैं, लेकिन काम की वजह से सोनम ऐसा नहीं कर पाई। हालांकि वह आनंद के साथ इन दिनों ज्यादा से ज्यादा वक्त बिता रही है। इसकी तस्वीरें और वीडियो इंटरनेट पर आए दिन वायरल होती रहती हैं।
बॉलीवुड एक्ट्रेस sonam kapoor ने आठ मई को बिजनेसमैन anand ahuja के साथ सात फेरे लिए। बता दें कि शादी के बाद से ही सोनम यूजर्स के निशाने पर आ गई हैं और शादी के बाद ही लगातार ट्रोल की जा रही है और हाल फिलहाल सोशल मीडिया में फिर से सोनम ट्रोल होने लगी हैं। खबरों की माने तो sonam kapoor ने अपनी शादी का मंगलसूत्र गले की बजाय कलाई पर पहन रखा है। फिल्म प्रमोशन के दौरान सोनम ने बहुत ही प्यारा सा एक सूट पहना था और उसके साथ एक काला हैंडबैग लिया था और उनके बाएं हाथ की कलाई पर उन्होंने मंगलसूत्र पहना हुआ था। तो यूजर्स ने उन्हें ट्रोल करना शुरू कर दिया। एक यूजर ने लिखा, मंगलसूत्र पहनना कोई मजबूरी नहीं, लेकिन ये पति के लिए प्यार दिखाने का एक तरीका है, इसे हमेशा दिल के पास होना चाहिए, इसलिए इसे गले में पहना जाता है। बॉलीवुड दिन प्रतिदिन हमारी संस्कृति के साथ खिलवाड़ कर रहा है। ये लोग भारतीय परंपरा और विदेशी सभ्यता को मिक्स कर रहे हैं।
बॉलीवुड में हमेशा से अपने फैशन स्टाइल को लेकर जाने जाने वाली sonam kapoor, जो हमेशा से खबरों का कारण बनी रहती है। सोनम ने हाल ही में आठ मई को अपने बॉयफ्रेंड anand ahuja से शादी कर ली। तो वहीं इन दोनों ने सिख रीति रिवाज से दोपहर के समय शादी की है। आपको बता दें, sonam kapoor हमेशा से ही फैशन के लिए जानी जाती हैं। अक्सर ये देखा गया है कि सोनम की बहन रिया कपूर उन्हें फैशन के लिए चीज़ों की टिप्स देती दिखी हैं। हमेशा से ही सोनम के फैशन के पीछे सारा क्रेडिट उनकी बहन रिया कपूर को मिलता है। सोनम के फैशन को उनकी बहन रिया कपूर ही देखती है, मगर अब ऐसा नहीं होगा। अब उनके फैशन को उनके पति आनंद आहूजा देखेंगे। जी हां, हाल ही में सोनम और आनंद की कुछ फोटो सामने आई हैं जिसमें सोनम उनके क्लोथिंग ब्रांड बहाने के कपड़े पहने हुए नजर आई, जिसे देखकर एक चीज तो साफ है कि आनंद ही अब सोनम के कपड़ों को डिसाइड करेंगे कि कब क्या उन्हें कहां पहनना है।
जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हाल ही में sonam kapoor ने यानी कि आठ मई को आनंद आहूजा से शादी कर ली है। वहीं दूसरी तरफ वो अपनी upcoming film Veere di wedding को लेकर भी काफी ज्यादा चर्चाओं में बनी हुई है। बता दें sonam kapoor की फिल्म काफी बोल्ड है और साथ ही साथ इस फिल्म में काफी गंदी गालियों का भी इस्तेमाल किया गया है। लेकिन अब sonam kapoor के ससुराल वालों ने सोनम के इस फिल्म को लेकर कुछ ऐसा रिएक्शन दिया है, साथ ही सोनम ने इसका काफी मुंह तोड़ जवाब भी दिया, जिसे सुनने के बाद आप भी काफी हैरान रह जाएंगे। जी हाँ, अपने बोल्ड सीन्स पर सोनम कहती हैं, मेरे घर वालों या ससुराल वालों को इससे कोई दिक्कत नहीं है, ये मेरा काम है और इससे करने में मुझे कोई संकोच नहीं है। ससुराल की तरफ से मुझे काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स मिला, आनंद के घर वालों ने काफ़ी तारीफ की है। इसी के साथ सोनम ने कहा, मैं अपनी हर फिल्म में पुरानी घिसी पिटी सोच को तोड़ने की कोशिश करती हूँ। अपनी फिल्मों से मैं युवाओं को इंस्पायर कर सकूँ, सोच को बदलने के साथ लोगों को एंटरटेन करना चाहती हूँ। इतना ही नहीं, सोनम ने आगे कहा, फिल्म की रिलीज से पहले मैं बहुत ज़्यादा नहीं सोचती हूँ। मुझे लगता है कि इस फिल्म को हमने बहुत मेहनत से बनाया है, ये बहुत एंटरटेनिंग है और उम्मीद है कि फिल्म काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स करेगी।
वेल, दोस्तों, देखा आप सभी ने हमारे आज के इस खास प्रोग्राम में sonam kapoor से जुड़ी कुछ तमाम खबरों के बारे में, जहां sonam kapoor लगातार ही अपनी शादी के बाद अपनी आने वाली फिल्म वीरे दी वेडिंग को लेकर खबरों का हिस्सा बनी हुई हैं। जैसा कि सब जानते हैं, फिल्म वीरे दी वेडिंग में sonam kapoor का एक अलग ही अंदाज देखने को मिलने वाला है। इसमें काफी बोल्ड और हॉट अंदाज में नजर आने वाली हैं आप सभी की फेवरेट sonam kapoor। तो वहीं जहां उनको हर कहीं पसंद किया जा रहा है उनके इस हॉट अवतार में, तो वहीं हर कोई ये बात जानने के लिए भी उत्सुक था कि उनके घर वालों का क्या रिएक्शन होता है, आनंद के घर वाले कितना पसंद करते हैं sonam kapoor को इस अवतार में, ये हम आपको बता ही चुके हैं। दरअसल हाल ही में सोनम ने खुद ही इस बात का खुलासा किया है कि आनंद के घर वालों ने उनकी काफी तारीफें की हैं उनकी फिल्म वीरे दी वेडिंग को लेकर, और उनको इस बात से कोई भी आपत्ति नहीं है कि वो अब भी फिल्मों में ऐसे बोल्ड किरदार प्ले करती हैं।
वेल, दोस्तों, हमारे आज के इस खास प्रोग्राम में सिर्फ इतना ही। ताज़ा अपडेट्स के लिए बने रहिए हमारे साथ और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तब तक के लिए स्टे ट्यून, बाय बाय।